Welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी लड्डू बनाने की रेसिपी। लड्डू ताज़े रसीले आम के लड्डू। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए आम, जिन्हें हमें धो के साफ़ करना है अच्छे से। आम हमें यहाँ हमेशा मीठे इस्तेमाल करने हैं, खट्टे वाले जो आम आते हैं वो इस्तेमाल नहीं कर सकते। आप चाहें तो इसके जगह दशहरी आम का इस्तेमाल कर सकते हैं। फाइन पेस्ट बनाने के बाद हमें इस तरीके से छलनी से छानना है ताकि कोई भी लम्स रहने की जो संभावना है वो ख़त्म हो जाए और जो हमारे लड्डू है बिल्कुल परफेक्ट बने। इसी तरीके से हमें सारा पल्प जो है बाहर निकाल दिया। अगर अब वज़न से देखेंगे तो ढाई सौ ग्राम के आसपास हमारा पल्प है। आम का कितना वज़न था, कितना निकाल लिया, उससे कोई मायने नहीं है और आम के इससे भी कोई मायने नहीं रखता। अगर आपको समझ में नहीं आए तो आप चम्मच से इसे नाप के इस्तेमाल में करें। जितना पल्प निकलेगा उतनी हमें इसमें चीनी ऐड करनी है। दो से तीन मिनट तक हमें इसे कंटिन्यू चलाना है क्योंकि आम में पानी बहुत होता है। अगर वो ख़त्म नहीं होगा तो हमारे लड्डू है वो बहुत ही ज़्यादा नरम बन जाएंगे। दो से तीन मिनट जाने के बाद हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। जितना हमारा पल्प था उस उतनी चीनी आती है, बस यही मेज़रमेंट है। तीन चम्मच के आसपास था तो मैंने तीन चम्मच भर के इसमें डाली है चीनी। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अगर आप इसमें आपका आम का जो कलर है वो परफेक्ट नहीं है तो आप इसमें फूड कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं इसमें डालूँगी नारियल का बूरा जो मार्केट में हमें मिलता है। अगर आप नहीं मिला है, आपके पास नहीं है, तो आप इसके जगह फ्रेश जो नारियल होता है उसको भी कस के काम में ले सकते हैं। अच्छे से मिलाना है। दो से तीन चम्मच डाल सकते हैं अगर आपको ऐसा लगे कि हाँ तीन चम्मच तक इसमें हो जाएगा, लेकिन दो चम्मच बहुत होती है क्योंकि अभी हमें लिक्विड लग रहा है ये। जैसे जैसे ये ठंडा हो जाएगा, हम लड्डू बनाते हैं उस हिसाब से ये सेट हो जाएगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आपके अपने चैनल को सब्सक्राइब करें। ये आप देख सकते हैं बिल्कुल लड्डू जो होते हैं उस कंटिन्यूसी में हमारा जो है हो चुका। अब इसे ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद लड्डू जो है हमारे क्या परफेक्ट बनेंगे। अभी तो और मैं इसे ठंडा कर रही हूँ। ये तो कढ़ाई का जो कढ़ाई खुद जो है वो खूब गर्म है, इसलिए इस तरीके से अभी ठंडा नहीं हो गया पूरा। अब मैं एक प्लेट में चारों तरफ फैला के इसे ठंडा करूँगी। पाँच से छः मिनट के लिए मैं फैन के नीचे रख लूँगी इस तरीके से, तो ये और जल्दी ठंडा हो जाएगा हमारा। मैंने वापस से एक कढ़ाई गैस पे रखी है, उसमें मैंने आधा कप दूध डाला है। जिस कप से मैंने चीनी नापी थी, जिस कप से मैंने आम का पल्प नापा था। अब मैं इसमें डाल रही हूँ मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर इसलिए डालते हैं जिसका जो टेस्ट है वो और बहुत ज़्यादा बढ़िया बन के आए, हमारे मुंह में जाते ही घुल जाए ऐसा टेस्ट होगा। तीन चम्मच डाले मैंने इसमें मिल्क पाउडर और जिस चम्मच से दूध नापा था उसी चम्मच से मैंने यहाँ चीनी डाली है आधा कप, क्योंकि मिल्क पाउडर का खुद का जो टेस्ट है वो मीठा होता है। अब गैस को स्लो कर दीजिए और अच्छे से चलाइए इसे, ताकि हमारे इसमें कोई भी लम्स ना रहे।
दो से तीन मिनट के बाद इस तरीके से एक पेड़े जो हम बनाते हैं उस शेप में आ जाएँगे। अब गैस को कर दीजिए बंद। मैंने यहाँ तैयार कर दिया है इस तरीके से इसको। अब हम इसके बनाएँगे छोटे छोटे से पेड़े, लड्डू बनाते हैं उसके बिल्कुल छोटे छोटे से। ये भी हमारा लगभग ठंडा हो चुका है, आप देख सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल ठंडा हो गया है। अब मैंने इसके सारे पेड़े बना लीजिए। अब अपने हाथ पे थोड़ा सा घी या तेल लगा के आप इस तरीके से लड्डू का इसे शेप दे दीजिए और बीच में इसको रख लीजिए। ये लड्डू खाने में बहुत ही टेस्टी बनते हैं, बहुत ही ज़्यादा। एक बार तो ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आप चाहे तो ऐसे ही खाइए या फिर आप बीच में से इसे कट करके भी इस्तेमाल।